Hi everyone, welcome to Pooja Luthra YouTube channel. दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं खजूर की। खजूर आयरन से भरपूर होता है और साथ ही साथ इसमें potassium, protein, fibre, calcium, vitamin B भी बहुत अधिक मात्रा में होता है। इसमें एंटी इन्फेक्टिव और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ भी पाई जाती हैं। अगर आप डेली बेसिस पर केवल तीन खजूर भी खाते हैं तो आपको क्या क्या फ़ायदे मिलते हैं, चलिए जानते हैं। खजूर हमारे शरीर को इंस्टेंट एनर्जी देता है। इसमें काफ़ी अधिक मात्रा में नेचुरल शुगर होती है, फ्रुक्टोज होता है, जो शरीर को इंस्टेंट एनर्जी देता है। साथ ही साथ इसमें पोटेशियम भी होता है, जो शरीर की ज़रूरत के अनुसार शुगर को एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए ज़रूरी है। रोज़ सुबह नाश्ते में खजूर को शामिल करेंगे तो आप दिन भर एनर्जेटिक रहेंगे और पूरे दिन में कभी भी आपको थकान फील नहीं होगी। खजूर का हमारे शरीर पर लैक्सेटिव इफेक्ट पड़ता है, यानी ये कब्ज़ के मरीज़ों के लिए, कॉन्स्टिपेशन के मरीज़ों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसमें फाइबर होता है जो कि हाईली सॉल्यूबल होता है। इससे बॉवेल मूवमेंट ठीक से होते हैं, जिससे कि इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में भी स्मूथ पैसेज को बढ़ावा मिलता है। तो जिनको कब्ज़ है वो खजूर को कैसे खाएं, मैं आपको बता देती हूँ। रात को आप चार से पाँच खजूर पानी में भिगो कर रख दें। सुबह इनको उसी पानी में मिक्स करके पीस लें और जूस तैयार कर लें। इस जूस को रोज़ खाली पेट सेवन करेंगे तो आपको पुरानी से पुरानी कब्ज़ से भी छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, जो लोग अनीमिया के पेशेंट्स हैं, यानी जिनके खून में हीमोग्लोबिन की मात्रा कम है, आयरन की डेफिशिएंसी है, वो खजूर खाएं। खजूर में आयरन भरपूर मात्रा में होता है और साथ ही साथ खजूर में विटामिन सी भी होता है, जो शरीर में आयरन के ऑब्जॉर्प्शन को बढ़ाता है। बेस्ट रिजल्ट्स के लिए खजूर को सुबह नाश्ते में दूध के साथ सेवन करें। खजूर में कुछ ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो प्रेगनेंसी में माँ और बच्चे दोनों के लिए ज़रूरी होते हैं। प्रेग्नेंट लेडीज़ को दिन में जब भी भूख लगे तो वो दो से तीन खजूर खा लें, इससे उनको बहुत फ़ायदा होगा। खजूर हैंगओवर को भी ठीक करता है। शराब पीने से लीवर में टॉक्सिक पदार्थ काफ़ी बढ़ जाते हैं, जिन्हें खजूर कम करता है। एक कप पानी में चार से पाँच खजूरों को डुबोकर कुछ घंटों के लिए रख दीजिए। अब इन्हें मसल कर बीज अलग कर दीजिए और पानी के साथ ही खजूर को मिक्सी में ग्राइंड करके जूस बना लीजिए। इस जूस को पिएंगे तो हैंगओवर तुरंत उतर जाता है। खजूर में कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो कि हमारे हार्ट के लिए बहुत अच्छे हैं। खजूर हार्ट को यानी दिल को हेल्दी रखता है। इसमें लो सोडियम और हाई पोटेशियम होता है जो हार्ट रेट को रेगुलेट करता है, ब्लड प्रेशर को ये कंट्रोल करता है। और अगर आप डेली बेसिस पर अगर दो या तीन खजूर भी खाएंगे तो आपको हार्ट अटैक होने की संभावना बहुत कम हो जाएगी।
इसलिए अपने हृदय को मजबूत रखना है, हृदय को स्वस्थ रखना है तो खजूरों का सेवन ज़रूर करें। खजूरों में विटामिन बी होता है जो कि हमारे नर्वस सिस्टम को स्वस्थ रखता है। खजूर में पोटेशियम होता है जो कि हमारे दिमाग को हमेशा अलर्ट रखता है। साथ ही साथ जिनको नींद ना आने की प्रॉब्लम है वो भी अगर खजूर खाएंगे तो उन्हें नींद अच्छी सी आएगी। खजूर खाने से आँखों की रोशनी बढ़ती है और हमेशा आंखें स्वस्थ रहती हैं। तो इसलिए हमारे दिमाग और आंखों दोनों के लिए खजूर बहुत बहुत बेनिफिशियल है। खजूर में एंटीऑक्सीडेंट्स और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो जोड़ों के दर्द और सूजन को कम करके गठिया रोग में राहत प्रदान करती है। तो जिनको जोड़ों के दर्द की प्रॉब्लम है, गठिया की प्रॉब्लम है या फिर अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है, वो दिन में एक बार दूध के साथ खजूर ज़रूर खाएं। इससे उनकी हड्डियों की ताकत बढ़ेगी और गठिया से जुड़ी समस्याएं भी दूर हो जाएंगी। इसके अलावा खजूर हमारी स्किन के लिए बहुत बेनिफिशियल है। खजूर खाने से आपकी स्किन लंबे समय तक जवान रहती है, झुर्रियाँ नहीं आती हैं और स्किन का ग्लो भी बढ़ता है। अगर आपको दांत में दर्द है या फिर दांतों की सड़न परेशान कर रही है तो खजूर खाएं। खजूर खाने से दांतों की सड़न और दांतों का दर्द दूर होता है। खजूर शरीर के अच्छे बैक्टीरिया को, गुड बैक्टीरिया को बढ़ाता है और ख़राब बैक्टीरिया को मारता है। इसमें कैलोरीज़ की मात्रा भी बहुत कम होती है, इसलिए बीमारियों से, इन्फेक्शन से बचने के लिए खजूर ज़रूर खाने चाहिए। जिन लोगों का वज़न नहीं बढ़ता है वो अगर खजूर खाएंगे तो उनका वज़न बढ़ने लगेगा। वज़न बढ़ाने के लिए आप आठ से दस खजूर दूध में उबाल कर खाएं, बहुत ही जल्दी वज़न बढ़ने लगेगा। कमज़ोर बच्चों को खजूर और शहद मिलाकर खिलाना बहुत फ़ायदेमंद होता है। इससे उनकी शरीर की ताकत भी बढ़ती है और ग्रोथ भी अच्छी होती है। जिन बच्चों को रात को बिस्तर गीला करने की आदत होती है उनको खजूर खिलाने चाहिए। इससे रात को वो बिस्तर गीला करना बंद कर देते हैं। खजूर की गुठली बहुत फ़ायदेमंद है। खजूर की गुठली को पानी में घिसकर सिर पर लगाने से सिर की जुएं मर जाएंगी। इसके अलावा जिन लेडीज़ को मेंस्ट्रुअल साइकिल ठीक से नहीं होता है, पीरियड्स ठीक से नहीं होते हैं, खुलकर नहीं आते हैं, उनके लिए भी खजूर बहुत फ़ायदेमंद है। खजूर खाने से मासिक धर्म खुलकर आता है और कमर दर्द में भी लाभ मिलता है। खजूर खाने से पुरुषों की सेक्स पावर बढ़ती है, स्पर्म काउंट बढ़ता है। तो देखा आपने खजूर हमारे शरीर के लिए कितना फ़ायदेमंद है। तो इसे आप अपनी डाइट का हिस्सा बनाइए।
अगर खजूर के बारे में ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक के बटन पर ज़रूर हिट करें। मेरे वीडियो को आप सोशल मीडिया पर व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर पर ज़रूर शेयर करें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, सब्सक्रिप्शन फ्री, फ्री है। और जब आप सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन पर ज़रूर हिट करें ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोस की जानकारी मिल सके। तो मैं आपसे मिलूंगी एक और अच्छे से वीडियो के साथ। तब तक के लिए take good care of yourself. Bye bye.